तो दोस्तों आज के इस वीडियो में कंप्लीट मैं स्टेप बाय स्टेप फॉर्म भरने का तरीका बतलाने वाला हूं कि कैसे आप ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म भर सकते हैं OFSS के माध्यम से प्लस टू में एडमिशन के लिए। दोस्तों सबसे पहले आपको क्या करना है, क्रोम ब्राउजर ओपन कर लेना है, थ्री डॉट में क्लिक करना है, यहाँ डेस्कटॉप साइट का बटन दिया गया है कि ऊपर मार्क टिक कर देना है और यहाँ आपको टाइप करना है OFSS। जैसे आप टाइप करते हैं तो OFSS का जो ऑफिशियल वेबसाइट है वो ओपन हो जाएगा। इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया, वहाँ से विजिट कर सकते हैं। तो जैसे आप आते हैं तो दोस्तों सबसे पहले आपको एक गाइडलाइन जारी किया है विभाग की तरफ से, उसे आपको रीड कर लेना चाहिए। जैसे कि दोस्तों इसमें जैसे आप क्लिक करते हैं तो यह डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएगा, तो आप उसे केयरफुली रीड कर लीजिएगा, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ क्या करना है, जैसे कि दोस्तों यहाँ दिया गया है common application form for admission in intermediate college and schools के ऊपर प्रेस करना है। तो जैसे प्रेस करते हैं तो दोस्तों आपको स्क्रॉल करते हुए डाउन आना है। तो यहाँ दोस्तों कुछ दिशा निर्देश दिया गया है, टर्म एंड कंडीशन को रीड कर लेना चाहिए केयरफुली। उसके बाद यहाँ दोस्तों टर्म एंड कंडीशन को मार्क टिक कर देना। जैसे करते हैं तो click here to fill your application form का बटन मिलता है के ऊपर प्रेस करना है। तो दोस्तों आपका जो कॉमन एप्लीकेशन फॉर्म है वो पूरी तरह से ओपन हो चुका है सत्रह दो हज़ार बाईस से चौबीस के लिए। तो दोस्तों यहाँ पे आपको मैं इस स्टेप बाय स्टेप फॉर्म भरने का कंप्लीट प्रोसेस दिखलाने वाला हूँ, एच ए लाइव प्रूफ। तो दोस्तों जितने भी स्टार वाले आइकन है उसे भरना मैंडेटरी है। तो दोस्तों यहाँ पे फर्स्ट नंबर में बताया जा रहा है कि आपने किस बोर्ड से उत्तीर्ण किया है, जो भी आपका name of the examination board हो उसके ऊपर प्रेस कीजिएगा। जैसे कि दोस्तों मैंने Bihar स्कूल एग्जामिनेशन बोर्ड से टेंथ पास किया है के ऊपर सेलेक्ट किया। उसके बाद ईयर ऑफ पासिंग क्या है, मतलब आपने टेंथ कब पास किया है के ऊपर प्रेस करना है, ईयर सेलेक्ट करना है। उसके बाद एग्जामिनेशन टाइप आपका क्या है, एग्जाम टाइप मतलब कि दोस्तों एनुअल है या कंपार्टमेंटल है, जो भी है अपनी मर्जी के अनुसार सेलेक्ट कीजिएगा। उसके बाद डेट ऑफ बर्थ क्या है, डेट ऑफ बर्थ आपको दोस्तों एडमिट कार्ड के अकॉर्डिंग भरना है, मतलब टेंथ का जो एडमिट कार्ड है उसमें डेट ऑफ बर्थ अंकित रहता है, वहां से देख के सेम टू सेम यहाँ टाइप करना है। कोड आपका जो भी है यहाँ मेंशन कीजिएगा। तो जैसे मैंने किया उसके बाद रोल नंबर आ जाता है दोस्तों, जो भी आपका रोल नंबर हो यहाँ आप अंकित कीजिए। आपको इंतज़ार करने के लिए कुछ क्षण के लिए बोला जाएगा। तो दोस्तों देख सकते हैं एप्लीकेंट नेम, फादर नेम, माता नाम सारा कुछ आ गया है, ऑटोमेटिक आता है दोस्तों, ठीक है। उसके बाद आपको क्या करना है, अपलोड योर फोटो, फोटो आपका जो है जेपीजी पीएनजी फाइल में होना चाहिए। तो दोस्तों मैंने यहाँ फोटो अपलोड कर दिया है। उसके बाद आपको स्क्रॉल करते हुए डाउन आना है। तो दोस्तों यहाँ पे ध्यान दें, अगर आवेदक ने परीक्षा बोर्ड सीबीएसई एवं परीक्षा उत्तीर्ण करने का वर्ष 2010 से 17 के बीच चुना है तो आवेदक को सीजीपीए पॉइंट्स भरने होंगे। तो दोस्तों जैसे कि मैंने मैट्रिक 2022 में उत्तीर्ण किया है तो यह ऑटोमेटिक आ गया है। जैसे कि दोस्तों देख सकते हैं total maximum mark 500, total full marks मतलब ऑब्टेन मार्क 332, ठीक है। तो यह ऑटोमेटिक आता है क्योंकि दोस्तों आपने रोल कोड, रोल नंबर और Date of birth admit card के अकॉर्डिंग भरा है तो सारा डेटा एटो आता है, ठीक है। तो आपको एड्रेस ऑफ द स्कूल, आपका विद्यालय का जो भी एड्रेस हो यहाँ फिल कीजिए, जैसे कि मैंने किया। उसके बाद आपने किस वर्ष उस विद्यालय में नामांकन मतलब एडमिट हुए थे वो ईयर सेलेक्ट करना होगा। जैसे कि मैंने मैट्रिक 2022 में मतलब मैट्रिक उत्तीर्ण किए हैं। तो दोस्तों आपका जो सत्र है 19 से 20 रहा होगा नाइन्थ, और 20 से 21 रहा होगा टेंथ। तब आप जो है 22 में एग्जाम दिए तब आपका रिजल्ट आया के ऊपर प्लेस प्रेस कीजिएगा, मतलब इस बात को आप समझिए, ठीक है। उसके बाद आ जाता है पर्सनल डिटेल्स, आवेदक की विवरणी, जेंडर आपका क्या है, मेल है वो एटो आता है, और मदर मातृभाषा जो भी है वो एटो आता है, ठीक है। और रिलीजियन जो भी है वो ऑप्शनल है, इसे भरिए अथवा ना भरिए, इससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, ठीक है। और ब्लड ग्रुप भी ऑप्शनल है, ठीक है, मतलब जो भी ऑप्शनल है उसे भरना ज़रूरी नहीं है। और दोस्तों यहाँ पे आ जाता है स्टेट, स्टेट एटो आता है, मतलब अगर आपका स्टेट जो भी है वो प्रेस कीजिएगा। और डिस्ट्रिक्ट, आपका डिस्ट्रिक्ट आप किस डिस्ट्रिक्ट से आते हैं के ऊपर सेलेक्ट कीजिएगा। तो आपका जो भी ब्लॉक हो ब्लॉक को यहाँ प्रेस कीजिए, जैसे किया। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे पिन कोड आ जाता है, आपका जो भी एरिया पिन कोड हो यहाँ सिलेक्ट कीजिए। और दोस्तों यहाँ मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी मैंने फिल कर दिया है। जैसे ही वेरीफाई हो जाता है दोस्तों सही मार्क टिक लग जाता है, ठीक है। तो दोस्तों जैसे आप स्क्रॉल करते हुए डाउन आते हैं तो यहाँ पे मिल जाता है आपका कैटेगरी, मतलब आप किस कास्ट से आते हैं, आपका कास्ट क्या है। जैसे कि मैंने ईबीसी यहाँ सिलेक्ट, मतलब यह एटो आता है दोस्तों, यह एडमिट कार्ड के अकॉर्डिंग आता है, ठीक है। तो आप स्क्रॉल करते हुए डाउन आते जाइए, यहाँ पे आपको क्या करना है, enter here for first option. तो दोस्तों यहाँ पे आपको मिनिमम 10 कॉलेज सेलेक्ट करना होगा, मैक्सिमम 20। तो दोस्तों चलिए मैं कर रहा हूँ। तो दोस्तों थोड़ा मैं वीडियो को पॉज करता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पे आपको क्या करना है, आप पहला जो कॉलेज रखिएगा वो कौन सा कॉलेज रखिएगा तो यहाँ पे आपको मिल जाएगा। डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करना है, उसके बाद कॉलेज नेम आपका क्या है वो यहाँ सेलेक्ट कीजिए। तो जैसे कि दोस्तों मैं पहला नंबर में आर के सी के कॉलेज बरदा सिटी अररिया रखना चाहता हूं के ऊपर सेलेक्ट किया। उसके बाद स्ट्रीम मतलब आपका मतलब फैकल्टी क्या क्या रखना चाहते हैं, संकाय चुने, यहाँ सेलेक्ट कीजिए। उसके बाद आप आर्ट्स रखना चाहते हैं, साइंस रखना चाहते हैं, कॉमर्स रखना चाहते हैं, मतलब उस कॉलेज में जितने सारे स्ट्रीम मतलब प्रोवाइड किया जाता है विभाग की तरफ से वो आपको यहाँ देखने को मिल जाएगा। जैसे कि मैं यहाँ कॉमर्स करना चाहता हूँ, कॉमर्स के ऊपर सेलेक्ट किया। सब्जेक्ट क्या आप अन्य कॉलेजों में और विकल्प भरना चाहते हैं तो मैं एस बटन को प्रेस करूंगा। अगर आप नो करते हैं तो दोस्तों आप नहीं भर पाएंगे, ठीक है, तो एस कीजिए। तो दोस्तों यहाँ पे क्या कहता है, क्या आप अन्य कॉलेजों में और विकल्प भरना चाहते हैं तो एस बटन को प्रेस करना है। नो तब करना है जब आप 10 के बाद मतलब ग्यारहवीं कॉलेज का चयन करेंगे, ठीक है। तो मैं यहाँ दूसरा अभी मतलब सेकेंड ऑप्शन सेलेक्ट कर रहा हूँ। तो फिर आपको उसी तरीके से करना है जैसे आप फर्स्ट में किए थे। तो जैसे कि दोस्तों मैंने टेंथ ऑप्शन भी फिल कर दिया है। उसके बाद दोस्तों यहाँ क्या करना है, एलेवेंथ ऑप्शन, ठीक है, के ऊपर प्रेस करना है। तो जैसे आप करते हैं तो यहाँ मैं आपको एक ट्रिक बता रहा हूँ। तो जैसे कि दोस्तों क्या आप अन्य कॉलेजों में और विकल्प भरना चाहते हैं? तो जैसे कि मैंने मिनिमम दोस्तों आपको बता दिया था दस कॉलेज आपको सिलेक्ट करना है, जैसे कि मैंने कर दिया। तो अगर मुझे नहीं करना है तो मैंने नो वाले बटन को प्रेस किया है। तो दोस्तों उसके बाद क्या करना है, इसका जो भी टर्म एंड कंडीशन दिया गया है टिक मार्क करना है यहाँ। उसके बाद आवेदन शुल्क पचास तीन सौ पचास रुपये जमा करने हैं तो यहाँ क्लिक करें के ऊपर क्लिक कर देना है। तो जैसे कि दोस्तों मैंने कर दिया, उसके बाद दोस्तों यहाँ आपको एक पॉपअप मिलता है देखने के लिए, तो आपको क्या करना है, ओके कर देना। मतलब यहाँ आपको बताया जा रहा है कि, कि आपका जो मैक्सिमम मार्क है पाँच सौ है और आपने मतलब ऑप्टेन मतलब हासिल किए हैं तीन सौ बत्तीस मार्क्स, ठीक है। तो आप दस ऑप्शन सेलेक्ट किए हैं, तो उसके बाद आपको क्या करना है, ओके करना है। तो जैसे आप ओके करते हैं तो आपको एक दूसरे पेज में रिडायरेक्ट कर दिया जाएगा। जैसे कि दोस्तों आपको यहाँ एक बार प्रीव्यू कर लेना चाहिए सही तरीके से केयरफुली, उसके बाद आपको यहाँ कंफर्म कर देना। अगर आपको लगता है कि मैंने कुछ यहाँ गलती भरा है तो बैक टू मॉडिफाई बटन को प्रेस करना है। तो उसके बाद दोस्तों मैंने यहाँ प्रीव्यू कर लिया है, उसके बाद कंफर्म कर लूँगा। तो जैसे कंफर्म करता हूँ तो आपको एक पॉपअप मिलता है, तो क्या आप वेरीफाई है, अगर है तो ओके कीजिएगा। तो दोस्तों क्या आप कंफर्म है, कंफर्म करना चाहते हैं तो ओके कीजिए। तो जैसे आप ओके करते हैं तो दोस्तों आपके जो रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर है और ईमेल आईडी, उसमें एक वन टाइम पासवर्ड गया है ओटीपी, तो यह ओटीपी यहाँ फिल करना होगा। जैसे कि दोस्तों मेरे सामने आ चुका है। तो जैसे मैंने यहाँ ओटीपी फिल किया, उसके बाद सबमिट का बटन मिलता है के ऊपर प्रेस करना है। तो जैसे कि दोस्तों मैंने कर दिया है, तो दोस्तों यहाँ कंग्रेचुलेशंस का एक आपको वेलकम मैसेज मिलता है। तो दोस्तों देख सकते हैं, तो यहाँ आपको तीन सौ पचास रुपये का जो पेमेंट है वो पेमेंट गेटवे के माध्यम से करना होगा। अगर किसी तरह का डाउट हो, मतलब पेमेंट कट गया, अपडेट नहीं हुआ, तो टोल फ्री नंबर भी दिया गया है, इस हेल्प डेस्क नंबर से आप कांटेक्ट कर सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे आपको क्या करना है, सेलेक्ट योर पेमेंट ऑप्शन के ऊपर प्रेस करना है। जैसे कि दोस्तों आपको यहाँ क्या करना है, सहज वसुधा केंद्र सब पैसा, तो सब पैसा आपको रखना है के ऊपर प्रेस किया, उसके बाद प्रोसीड फॉर पेमेंट के ऊपर प्रेस करना है। तो दोस्तों आपको यहाँ थोड़ा वेट करना चाहिए क्योंकि पेमेंट गेटवे काफ़ी मतलब डिस्टर्ब चलता है, स्लो चलता है, तो आपको इंतज़ार करना चाहिए। तो जैसे कि दोस्तों आपने जो भी मोबाइल नंबर प्रोवाइड किया था उसमें यूज़र आईडी और पासवर्ड गया है। नेक्स्ट टाइम दोस्तों उस यूज़र आईडी और पासवर्ड की मदद से आप अकाउंट लॉग इन कर सकते हैं। तो जैसे कि दोस्तों यहाँ पेमेंट गेटवे आ चुका है, क्लाइंट कोड आ चुका है, B S E B O F S S twenty twenty two भी आ चुका है, पेयर नाम मतलब कौन बिल पे कर रहा है वो नाम आ चुका है, अमाउंट आ चुका है, ईमेल मोबाइल नंबर सारा कुछ यहाँ शो कर रहा है। तो दोस्तों पेमेंट मोड आप क्या रखना चाहते हैं, जैसे कि मिल जाता है आपका credit card, debit card, RuPay debit card, net banking, wallet, Bhim U P I.
तो दोस्तों यहाँ पे आपको छः तरीका मिलता है, ठीक है। तो आपको जिस तरीका अच्छा लगता है जो तरीका के ऊपर प्रेस कीजिए। तो दोस्तों हर एक तरीका का जो फी है वो अलग-अलग फ़ी है, मतलब चार्जेस करता है। तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि यहाँ डेबिट कार्ड आप सिलेक्ट कीजिए, रुपए डेबिट कार्ड के ऊपर प्रेस किया तो दोस्तों आप देख सकते हैं मतलब दस रुपये पचासी पैसा आपसे चार्जेस किया जा रहा है। मतलब जो भी तरीका आपको ठीक लगे उसके ऊपर प्रेस कीजिए। अगर आप नेट बैंकिंग करते हैं तो दोस्तों यहाँ पे मतलब नेट बैंकिंग में आपको दोस्तों यहाँ पे सबसे पहले बैंक सेलेक्ट करना होगा, जो भी आपका बैंक हो वो प्रेस कीजिए। जैसे कि स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का नेट बैंकिंग मेरे पास है, उसके बाद पे नो वाले बटन को प्रेस करना है। तो दोस्तों नेट बैंकिंग से आपसे चार्जेस नहीं किया जा रहा है, तो आप नेट बैंकिंग के माध्यम से पेमेंट कीजिए, सबसे बेटर रहेगा।
तो दोस्तों फॉर्म भरने के रिगार्डिंग किसी तरह की समस्या है तो comment बॉक्स में सवाल छोड़ करके जा सकते हैं, रिप्लाई जरूर मिलेगा। Thank you दोस्तों, वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। तो दोस्तों अगर आपने वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किए हैं तो लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड्स के पास शेयर कीजिए। अगर आपने Subscribe नहीं किए हैं तो प्लीज़ Subscribe कीजिए, क्योंकि आपका भाई आपके लिए ऐसा ऐसा रेगुलर वीडियो लेकर के आता रहता है। Thank you दोस्तों, वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत आपका धन्यवाद।